नमस्कार दोस्तों, इंडिया हो या अमेरिका, यूरोप हो या अफ्रीका, आज के दिन दुनिया के ज्यादातर देशों में या तो covid रिस्ट्रिक्शंस को ऑलरेडी हटा दिया गया है या धीरे-धीरे करके हटाया जा रहा है। लेकिन एक देश है जहां पर कहानी बिल्कुल उल्टी चल रही है, वही देश जहां से इस covid 19 की शुरुआत हुई थी, चाइना। चाइना के कई शहरों में आज के दिन शायद से दुनिया का सबसे दम घुटने वाला लॉकडाउन किया जा रहा है। रिपोर्ट किया गया है कि जो लोग पॉजिटिव पाए गए हैं उनके घर के बाहर इलेक्ट्रॉनिक अलार्म्स लगा दिए गए हैं सरकार के द्वारा कि वो घर के बाहर निकले तो ये अलार्म बजना शुरू हो जाए। छोटे-छोटे बच्चों को पूरी पीपीई किट्स के अंदर स्कूल भेजा जा रहा है। कई ऐसे केसेस भी सुनने को मिले जहां पर covid पॉजिटिव लोगों के पालतू जानवरों को भी मार दिया जा रहा है और ऐसे वीडियोस सामने आ रहे हैं जहां पर लोग अपनी बालकनी से चीख चीख कर चिल्ला रहे हैं, लॉकडाउन से बुरी तरीके से परेशान होकर कि हमें अपने घर से बाहर तो निकलने दो।
Battling its worst wave of the coronavirus pandemic in two years. This has prompted authorities to announce a
चीन अब पूरी तरह ओमिक्रॉन की जद में आ गया है। हालात मुश्किल होते जा रहे हैं।
इस ट्रक में सफेद रंग की पीपीई किट पहने कई लोग।
In many parts of the world, most COVID restrictions are gone, but in China, this remains the strategy. Lockdowns, such as this one in Shanghai, and any change of course is being resisted.
दोस्तों, चाइना की कहानी बाकी देशों से काफी अलग है। अगर हम इंडिया से कंपेयर करें, इंडिया में हमें तीन वेव्स देखने को मिली। पहली 2020 में आई ओरिजिनल covid 19 स्ट्रेन की वेव, दूसरी डेल्टा वेरिएंट की वेव मई 2021 में आई जो सबसे जानलेवा वेव थी, और फिर अभी जनवरी 2022 की थर्ड वेव ओमिक्रॉन वेरिएंट की वजह से जो आई, मोर और लेस हार्मलेस वेव थी, इसमें डेथ रेट बहुत कम था। ज्यादातर देशों में ऐसी ही तीन या चार वेव्स देखी गई जिनके पीछे अलग-अलग वेरिएंट्स रिस्पॉन्सिबल थे, और सबसे लेटेस्ट वेव ज्यादातर देशों में ओमिक्रॉन वेव रही थी। लेकिन चाइना की अगर बात करें, जब फर्स्ट ओरिजिनल स्ट्रेन आया covid 19 का, चाइना ने अपने देश को इतना स्ट्रॉन्ग लॉकडाउन किया कि फर्स्ट वेव के बाद कोई और वेव ही नहीं आई पिछले दो सालों से। सिमिलर सी कहानी हमें ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड जैसे देशों में भी देखने को मिली, जिन्होंने बहुत जल्दी अपने देश को बाहर की दुनिया से कट ऑफ कर दिया कि पहली वेव के बाद वहां पर कोई covid के केसेस ही नहीं देखने को मिले बहुत लंबे समय तक। इस स्ट्रैटेजी के पीछे एक बड़ी प्रॉब्लम यह है कि कभी ना कभी तो अपने देश को खोलना पड़ेगा, हमेशा के लिए तो बाकी दुनिया से कट ऑफ करके नहीं रखा जा सकता। और दूसरी प्रॉब्लम यह है कि ओमिक्रॉन वेरिएंट इतनी तेजी से फैलता है, इतनी तेजी से फैलता है कि इसे काबू में रखना नेक्स्ट टू इम्पॉसिबल है। तो ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड जैसे देशों ने जैसे ही अपने देशों को थोड़ा सा खोलने की कोशिश करी, नंबर ऑफ केसेस अचानक से बहुत तेजी से ऊपर गए। ओमिक्रॉन वेरिएंट की वेव इन देशों में भी आ गई और सिमिलर चीज हुई चाइना के साथ। मेनलैंड चाइना में पहला ओमिक्रॉन का केस डिटेक्ट किया गया 9 दिसंबर 2021 को। एक ऐसा आदमी जो बाहर देश से वापस लौटा था और इसमें कोई सिम्टम्स नहीं दिख रहे थे। बड़ी आम बात है ओमिक्रॉन वेरिएंट के लिए, ज्यादातर लोगों को जिनको ओमिक्रॉन हुआ उन्हें पता तक नहीं चला। लेकिन मार्च अप्रैल तक आते आते चाइना में 25,000 कंफर्म्ड केसेस हो गए थे। जब से पैंडेमिक शुरू हुआ था चाइना के लिए ये एक नया रिकॉर्ड था। यह है चाइना की सेकेंड वेव। रिपोर्ट्स के अनुसार ओमिक्रॉन का एक सब variant B टू इस वेव के पीछे रिस्पॉन्सिबल है चाइना में। इस वेरिएंट को Stealth Omicron के नाम से भी बुलाया जाता है क्योंकि इसे डिटेक्ट करना बहुत मुश्किल है। और ये वाला वेरिएंट ओमिक्रॉन से भी 1.5 टाइम्स ज्यादा ट्रांसमिसिबल है। कौन से देश में सब वेरिएंट ओरिजिनेट हुआ ये किसी को नहीं पता, लेकिन फिलीपींस देश में इसे पहली बार डिटेक्ट किया गया था। आज के दिन वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के अकॉर्डिंग BA.2 actually में एक वेरिएंट ऑफ कंसर्न बन चुका है। और अच्छी खबर यह है कि अभी तक का एविडेंस यही सजेस्ट करता है कि ये वाला वेरिएंट ज्यादा जानलेवा नहीं है ओमिक्रॉन से। डेनमार्क के स्टेटिन सीरम इंस्टीट्यूट के अकॉर्डिंग जो रिस्क ऑफ हॉस्पिटलाइजेशन है वो भी ज्यादा नहीं है ओमिक्रॉन के कंपैरिजन में, बस ये है कि ये और तेजी से फैलने लग रहा है। इसी रीजन से आज के दिन 86% सीक्वेंस्ड केसेस जो दुनिया भर में डिटेक्ट किए गए हैं वो इसी सब वेरिएंट के हैं। तो देखा जाए तो डरने की कोई बात ही नहीं है इस वेरिएंट से। इसी रीजन से ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड जैसे देशों में covid केसेस बढ़ने के बावजूद भी वहां की सरकारों ने एक्सेप्ट कर लिया है कि अब हमें covid के साथ ही रहना पड़ेगा और इसलिए covid रिस्ट्रिक्शंस वहां पर भी हटने लग रही हैं। लेकिन चाइना की स्ट्रैटेजी काफी अलग है। चाइना हमेशा से ही विश्वास करता आया है Zero covid Policy में। चाइनीज सरकार का मानना है कि covid पब्लिक हेल्थ के लिए खतरा है और हमें किसी भी हालत में इसे पूरी तरीके से एलिमिनेट करना पड़ेगा, चाहे ये लोगों के थ्रू फैले, जानवरों के थ्रू या खाने के थ्रू या इवन मेल के थ्रू। यही रीजन है कि चाइनीज सरकार ने बहुत ही अजीबोगरीब तरीके अपनाए हैं covid केसेस को Zero तक रखने के लिए। फॉर एग्जाम्पल, अक्टूबर 2021 में चाइनीज सरकार ने एक गीज आर्मी को डिप्लॉय किया था चाइना वियतनाम बॉर्डर पर। गूज जानते हो ना क्या होता है? ये चिड़िया जिसे हंस कहते हैं हिंदी में। ये गीज बहुत ही टेरिटोरियल होते हैं, अगर कोई इनकी टेरिटरी में घुसेगा तो ये उसे काटना शुरू कर देते हैं। तो चाइना ने 500 गीज को एक्चुअली में चाइनीज वियतनाम बॉर्डर के अराउंड डिप्लॉय कर दिया। तो वियतनाम से अगर कोई इंसान चाइना की तरफ इलीगली बॉर्डर क्रॉस करना चाह रहा है तो ये चिड़िया उन्हें काटना शुरू कर देंगी। इसके अलावा इन्होंने 400 मिक्स्ड ब्रीड कुत्तों को भी बॉर्डर पर डिप्लॉय किया। ये सब कुछ किया गया ताकि एक भी covid का केस ना आ सके चाइना के अंदर। लेकिन अब जब shanghai जैसे शहर में covid केसेस बढ़ने लगे तो चाइना ने 31 मार्च को सिटी वाइड लॉकडाउन लगा दिया shanghai पर, 25 मिलियन लोग लॉकडाउन के अंदर। यह कहा गया कि किसी भी इंसान को अपने नेबरहुड से बाहर जाना अलाउड नहीं है। हर किसी को फोर्स किया गया टेस्ट करने को और रिपोर्ट किया गया कि जो लोग covid पॉजिटिव पाए गए उनके घरों के बाहर इलेक्ट्रॉनिक अलार्म्स फिट कर दिए ताकि अगर वो अपने घर से बाहर निकलें तो सरकार को पता लग जाए। कई वायरल वीडियो सामने आए जहां पर लोग बहुत गुस्से में थे। लोग इस चीज को और नहीं झेलना चाहते थे, अपने घरों के अंदर बंद रहना। चाइना की Zero covid Policy के तहत जो लोग covid पॉजिटिव पाए जाते हैं लेकिन जिनमें सिम्टम्स ज्यादा नहीं दिखते या फिर माइल्ड सिम्टम्स दिखते हैं, उन्हें अपने घरों से बाहर निकालकर टेम्पररी अकोमोडेशन सेंटर्स में ले जाया जाता है। लोगों की तरफ से कई कंप्लेंट्स आई कि अकोमोडेशन सेंटर्स बहुत ही बुरी हालत में है, छत से पानी लीक करता है, बहुत ज्यादा लोगों को बहुत कम स्पेस में रख रखा है और ना ही कोई हीटिंग है, ना ही कोई एसी है और ना ही एक्सेस टू मेडिसिन है।
इन अकोमोडेशन सेंटर्स के अंदर खिड़कियों को भी सील कर दिया गया है ताकि कोई फ्रेश एयर ना आ सके, इस डर से कि कहीं वायरस ना बाहर फैल जाए। ऐसी भी रिपोर्ट सामने आई जहां पर covid पॉजिटिव लोगों के पालतू जानवरों को, उनके जो पेट्स हैं, पालतू कुत्ते हैं, पालतू बिल्लियां हैं, उन्हें भी मार दिया जा रहा है इस डर से कि कहीं covid ना फैल जाए। नतीजा इन सब का यह हुआ कि ऐसे वीडियो सामने आए जहां पर लोग अपनी बालकनी से चीखने लग रहे हैं, चिल्लाने लग रहे हैं frustration में आकर। Food डिस्ट्रीब्यूशन पर असर पड़ा, लोगों को खाने की कमी हो रही है क्योंकि खाने की सप्लाईज ढंग से पहुंच नहीं पा रही हैं। एज अ रिजल्ट कुछ जगहों पर दंगे भी देखने को मिले, राइट्स भी हुए इसको लेकर। और ऐसे भी वीडियो सामने आए जिसे देखकर लगता है कि ये कोई साइंस फिक्शन डिस्टोपियन फिल्म चलने लग रही है, जहां पर रोबोट कुत्तों को मॉनिटर करने के लिए लगाया गया है, या फिर सरकार के ड्रोन्स लोगों के घर की बालकनीज के सामने आकर अनाउंसमेंट कर रहे हैं कि घरों से बाहर ना निकलें। ये ड्रोन्स इसलिए आए क्योंकि कहा जा रहा है कि लोगों ने अपनी बालकनी से गाने गाने शुरू कर दिए थे कि हमें भूखा क्यों मार रहे हो। तो सबसे बड़ा सवाल यहां पर यह उठता है कि चाइनीज सरकार ऐसा कर क्यों रही है? ना सिर्फ लोगों की जिंदगियों पर इससे असर पड़ रहा है, बल्कि ओवरऑल चाइनीज इकोनॉमी पर भी इसका असर पड़ रहा है। जब से लॉकडाउन डिक्लेयर किए गए थे, चाइनीज स्टॉक मार्केट नीचे जाए जा रहा है। इसे एक अननेसेसरी covid लॉकडाउन बताया गया है। इकतीस मेजर चाइनीज शहरों में अनएम्प्लॉयमेंट रेट 6% तक पहुंच गया मार्च में, जो हाईएस्ट ऑन रिकॉर्ड है पिछले चार सालों में। इन्फ्लेशन भी बढ़ने लग रही है और सरकार ने एस्टिमेट किया था कि चाइना का जीडीपी ग्रोथ रेट 5.5% पर रहेगा इस साल 2022 में, लेकिन अलग-अलग एजेंसीज ने अब चाइना का ग्रोथ फोरकास्ट कट कर दिया है। कुछ ने कहा है कि चाइना का जीडीपी ग्रोथ रेट अब सिर्फ 4.5% के अराउंड होगा, कुछ का मानना है कि ये 3.9% तक भी नीचे गिर सकता है। स्पेशली इंटरेस्टिंग ये है देखना कि चाइना के पड़ोस में साउथ कोरिया देश में भी कहानी काफी सिमिलर थी, लेकिन अप्रोच काफी अलग था। साउथ कोरिया ने भी अपने आप को कट ऑफ कर रखा था ऑलमोस्ट दो सालों से बाकी दुनिया से। जैसे ही कोशिश करी गई थोड़ा सा देश को खोलने की, वैसे ही केसेस बड़ी तेजी से ऊपर गए। लेकिन साउथ कोरिया में वैक्सीनेशन रेट काफी हाई था और साउथ कोरियन सरकार की पॉलिसी ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड की तरह थी कि अब बहुत हो गया, अब हम covid के साथ जीना सीखेंगे, हम covid केसेस को Zero तक करने की कोशिश नहीं करेंगे। इसलिए साउथ कोरिया में कोई लॉकडाउन नहीं डिक्लेयर किया गया और रिजल्ट लोगों के लिए भी और इकोनॉमी के लिए भी काफी अच्छा रहा। तो फिर से एक्चुअली मैं इस सवाल पर आता हूं कि चाइनीज सरकार अपने पैर पर कुल्हाड़ी क्यों मार रही है और यह ऐसा क्यों कर रही है। इसके पीछे दो मेन रीजंस बताए जा रहे हैं एक्सपर्ट्स के द्वारा। पहला है कि चाइनीज वैक्सीन्स उतनी इफेक्टिव नहीं रही जितनी उम्मीद लगाई थी चाइनीज सरकार ने। इन्होंने पांच मेन वैक्सीन्स का इस्तेमाल किया था, जिनमें से सबसे जानी मानी थी सिनोवैक, सिनोफार्म और कानसिनो। इनकी कंपनीज के ही अकॉर्डिंग इनकी इफेक्टिविटी 50% से लेकर 79% के बीच में रही है। इसे आप कंपेयर करो मोडर्ना और फाइजर जैसी वैक्सीन से जो 95% के अराउंड इफेक्टिव रही है। ये शुरुआत के स्ट्रेन्स की बात करी जा रही है। उसके बाद जैसे जैसे नए स्ट्रेन आए हर वैक्सीन की इफेक्टिवनेस कम होती गई, फाइजर और मॉडर्ना के भी कम होती गई, लेकिन इन चाइनीज वैक्सीन की इफेक्टिवनेस अगर और भी कम हो गई तो इमेजिन कर ही सकते हो क्या हो सकता है। लेकिन दूसरा और इससे बड़ा रीजन बताया जा रहा है xi jinping की पॉलिटिक्स। कुछ ही महीनों में चाइनीज कम्युनिस्ट पार्टी के अंदर की इलेक्शंस हैं। हर पांच साल बाद इनकी नेशनल कांग्रेस बुलाई जाती है और xi jinping यहां पर तीसरी टर्म लेने की ट्राई करेंगे। कहा जा रहा है कि अपनी Zero covid Policy को एज एन एग्जाम्पल इस्तेमाल करना चाहते हैं दिखाने के लिए कि चाइना कितना सक्सेसफुल देश निकला। बाकी वेस्टर्न कंट्रीज के कंपैरिजन में जहां पर इतनी सारी डेथ्स हुई, इतने सारे केसेस देखने को मिले, चाइना में डेथ्स और केसेस दोनों ही बिल्कुल जीरो होनी चाहिए। ये पॉलिसी xi jinping ने पर्सनली प्रपोज करी थी as a solution to covid, और अब अगर ये पीछे हटे यहां पर इनकी इमेज पर असर पड़ सकता है। उम्मीद करता हूं वीडियो हमेशा की तरह इंफॉर्मेटिव लगा होगा। मिलते हैं फिर अगले वीडियो में। बहुत बहुत धन्यवाद।